नमस्कार साथियों, एक बार फिर से लेकर आया हूँ एक ताज़ा न्यूज़ जो कि है कुछ सर्टिफिकेट से संबंधित। देखिए, इसका असर एस टी टी 2015 पर भी है, इसीलिए मैं इस न्यूज़ को आपके सामने आ, पेश कर रहा हूँ। बात ऐसी है, देखिएगा कि 2006 से लेकर 2015 तक जो भी टीचर बहाल किए गए, अगर वो पोर्टल सर्टिफिकेट अपलोड नहीं किए हैं, यानी सर्टिफिकेट अपलोड नहीं, तो उनकी नौकरी जाएगी। ये है हमारे प्राथमिक शिक्षा निदेशक रंजीत कुमार सिंह द्वारा जो एक आदेश पारित किया गया उसके संबंध में। तो देखिए, कल ग्यारह पाँच दो हज़ार इक्कीस को एक लेटर जारी किया गया है, उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। लेटर क्या था, देखिएगा, Bihar सरकार शिक्षा विभाग प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के द्वारा दिया गया है, जो कि अभी आप सभी को पता है कि प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के जो अध्यक्ष है वो डॉक्टर रंजीत कुमार हैं। तो उन्होंने एक सूचना दिया है सभी शिक्षकों को जो 2006 से 2015 तक की अवधि में जो नियुक्त हुए हैं वे अपना प्रमाण पत्र जांच हेतु निगरानी विभाग को सुपुर्द कर दे। अगर नहीं किए तो उनकी नौकरी जा सकती है और उनको जल्द से जल्द करने का आदेश दिया गया है। और अगर इस तरीके से कार्रवाई होती है तो कहीं ना कहीं एस टी टी 2019 पर भी असर पड़ेगा, क्योंकि इससे जो बाहर होंगे उसमें रिक्ति बनेगा, तो उससे इन लोगों को भी फायदा होगा, कुछ अभ्यर्थियों को भी नौकरी करने का अब मंशा पूरा हो जाएगा। तो आइए देखते हैं Bihar सरकार शिक्षा विभाग ने क्या इसमें निर्देश दिए हैं। इस सेवा में है कि सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और सभी जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को दिया गया है। विषय है पंचायती राज संस्थान एवं नगर निकाय संस्थान अंतर्गत वर्ष 2006 से 2015 की अवधि में नियुक्त शिक्षक जिनका प्रमाण पत्र जांच हेतु निगरानी विभाग को सुपुर्द नहीं किया गया है की सूची उपलब्ध कराने के संबंध में। प्रसंग देखें, माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा सी डब्ल्यू जे सी संख्या पंद्रह पैंतालीस नौ अब्लिक दो हज़ार चौदह में दिनांक पाँच बारह दो हज़ार सोलह को पारित आदेश। अब देखिएगा इसमें क्या है कि आप अवगत है कि प्रासंगिक न्यायादेश के अनुपालन में पंचायती राज संस्थान एवं नगर निकाय संस्थान के अंतर्गत वर्ष 2006 से 2015 की अवधि में नियुक्त शिक्षक के प्रमाण पत्रों की जांच निगरानी अन्वेषण ब्यूरो निगरानी विभाग द्वारा की जा रही है। इस क्रम में सभी जिलों में कुल एक लाख तीन हजार नौ सौ सत्रह शिक्षकों के प्रमाण पत्र से संबंधित फोल्डर संबंधित नियोजन इकाई द्वारा आपके माध्यम से निगरानी अन्वेषण ब्यूरो निगरानी विभाग को उपलब्ध नहीं कराया गया।
इन शिक्षकों के प्रमाण पत्रों के जांच हेतु वैकल्पिक व्यवस्था के तहत विभाग द्वारा एक वेब पोर्टल तैयार किया गया है और इस वेब पोर्टल पर संबंधित शिक्षक के द्वारा अपना प्रमाण पत्र जांच हेतु अपलोड किया जाएगा। जिन शिक्षक शिक्षकों के प्रमाण पत्र जांच हेतु अब तक उपलब्ध नहीं हो पाए हैं, उनकी सूचना निम्नांकित प्रपत्र में दिनांक सत्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस तक अपने जिला से संबंधित एनआईसी के वेबसाइट पर अपलोड कराते हुए उसकी एक प्रति प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के ईमेल आईडी पर भी उपलब्ध कराना सुनिश्चित किया जाए। देखिए, इसमें क्या क्या देना है, चूँकि पहले नियोजन इकाई के माध्यम से ही बहाली होती थी तो उसमें ये विवरण मांगे हैं, जिला का नाम, इसमें क्रम संख्या, प्रखंड का नाम, नियोजन इकाई का नाम, शिक्षक का नाम, पिता पति का नाम, विद्यालय का नाम, नियुक्ति की तिथि, ईपीएफ अकाउंट नंबर और अभियुक्ति। इसमें इसे सर्वोच्च प्राथमिकता दें। विश्वास भाजन डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने यह पत्र जारी किए हैं और उन्होंने सख्त कहा है कि सर्टिफिकेट अपलोड अगर नहीं करते हैं तो आपकी नौकरी चली जाएगी और नौकरी ही नहीं जाएगी। आप जब से ज्वाइन किए तब से लेकर अब तक जितने भी वेतन लिए हैं उन सबको वापस भी करना पड़ेगा, यानी सभी शिक्षकों पर जो अभी तक सर्टिफिकेट अपलोड।